हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। फाइनल दोस्तों, आज के अपडेट एक नई अपडेट आ रही है जिसमें हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से आई एक बार वैकेंसी की दोबारा अपडेट की गई है, जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो जितने भी छात्र ITI, डिग्री, डिप्लोमा या दसवीं बारहवीं पास हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि पूरी जानकारी आपको मिल पाए। ये जो नोटिफिकेशन सबसे पहले जारी किया गया था ये आपका बारह दो दो हज़ार बीस को जारी किया गया था और इसका जो ओपनिंग डेट रखा गया था तीन तीन मतलब कि तीन मार्च दो हज़ार बीस से ये आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ था और 24 मार्च 2020 को ये जो फॉर्म है इसको क्लोज कर दिया गया। लेकिन आज की डेट में मैं आपको इसका नोटिफिकेशन देता हूँ, इसका री ओपन किया गया, मतलब कि दोबारा जो है फॉर्म को यहाँ पर ओपन किया है, जिसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं री ओपन जो फॉर्म है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से ये जारी किया गया। नीचे आप आ जाते हैं तो ये जो नोटिफिकेशन इसमें साफ साफ लिखा गया है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं री एक्टिवेटेड फॉर्म 31 जुलाई 2021 से आपका 16 अगस्त 2021 तक ही आपका फॉर्म भरा जाने वाला है। कहने का मतलब ये है कि जो पुरानी जो वैकेंसी आई थी जिसका जो फॉर्म है भरना सबमिट हो चुका था, सारी प्रक्रिया पूरी हो चुकी थी, उसको दोबारा ओपन किया गया है और जो छात्र अभी तक इस फॉर्म को अप्लाई नहीं किए वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारे पोस्ट देखने को मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं चार पोस्टों के बारे में जानकारी दी गई, लेबोरेटरी अटेंडेंट, उसके बाद सुपरवाइजर फीमेल, सुपरवाइजर फीमेल जो कि ग्रेजुएट पे है, उसके बाद सब इंस्पेक्टर जनरल के पद पर निकाली गई है। नीचे आप आ जाते हैं तो इसमें और भी आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पर इलेक्शन अब जो कि आर्टिस्टल के पद पर है, उसके बाद इलेक्शन कानूनगो के पद पे है, इसके बाद ऑटो डीजल मैकेनिक है, और भी बहुत सारे पद है, इलेक्ट्रीशियन है, इंस्पेक्टर है, इलेक्ट्रीशियन है, जूनियर मैकेनिक है, अदर अदर पदों पर आपको ये वैकेंसी देखने को मिल जाती है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे जो छात्र दसवीं बारहवीं ITI डिग्री डिप्लोमा पास हैं। इसमें हर एक पोस्ट में आपको अलग-अलग यहाँ पर योग्यता देखने को मिल जाती है। इसके बाद मैं आपको लेके चलता हूँ इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से मैंने ये डाउनलोड किया है, उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके जाता हूँ। उसके बाद आपको पूरी जानकारी देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो इसमें दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, आप वहाँ से आकर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। और यदि आप फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो नीचे आ जाइएगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक्टिवेट लिंक Apply now का। इसके लिए आगे आप क्लिक कीजिएगा और ऑटोमेटिक जो है आप अपना फॉर्म भरना चाहते हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। इसमें दोस्तों ये जो जानकारी रखी कि कितने पदों पर वैकेंसी आ रही है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह सौ सैंतीस पदों पर ये आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और इसमें जो आपको सैलरी दी जाएगी HSSC रूल के अंतर्गत जो भी आपको पेमेंट मिलेगा उसके अंतर्गत ही मिलेगा, इसमें पेमेंट का कोई भी जिक्र नहीं किया गया। योग्यता की बात करें तो दसवीं वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, बारहवीं वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जो लोग ITI पास है, डिग्री डिप्लोमा पास है, वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें अलग-अलग पोस्ट पर अलग-अलग क्वालिफिकेशन रखी गई है। आयु सीमा की बात करें तो 17 से 42 वर्ष के लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इससे अधिक या इससे कम है तो आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसमें उम्र भी की छूट भी देखने को मिल जाती है। यदि आप एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं तो 5 वर्ष की छूट है और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो इसमें आपको 3 वर्ष की छूट देखने को मिल जाती है। आवेदन शुल्क की बात करें तो इसमें अदर अदर पोस्ट के लिए अदर अदर यहाँ पर पेमेंट रखा गया, लेकिन सभी कैंडिडेट की बात करें तो एक सौ पचास रुपये से अधिक नहीं लगेगा। सिलेक्शन की बात करें तो इसमें आपका रिटन एग्जाम होने वाला है। इसमें ऐसा नहीं है कि मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। अप्लाई जो फॉर्म केवल स्वीकार किया जाएगा, ऑनलाइन ही स्वीकार किया जाएगा। यदि आप किसी भी माध्यम से फॉर्म को ऑफलाइन यहाँ पर सबमिट करते हैं तो जो आपका फॉर्म है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो हरियाणा इसकी जॉब लोकेशन रहने वाली है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W H S S C dot G O V dot in है, जहां से आप फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। फिलअप करना चाहते हैं तो नीचे आपको लिंक दिया गया इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ये जो फॉर्म अप्लाई होना शुरू हुआ है 31 जुलाई 2021 से भरना स्टार्ट हुआ है और 16 अगस्त 2021 तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा और फीस जमा करने की भी जो तिथि रखी गई 16 अगस्त 2021 ही रखी गई है। तो जो लोग फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको क्लिक करना है क्लिक कर पे, और यहाँ से आपका जो वेबसाइट है ये ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं रिलोड आप करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉब्लम ले रहा है, नेटवर्क प्रॉब्लम है, क्योंकि सभी स्टूडेंट जो है फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप आसानी से यहाँ से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और नोटिफिकेशन भी पढ़ सकते हैं यदि आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो रहा है तो।